नमस्कार साथियों, welcome आप सभी का। तो साथियों आज हम मैच कवर करेंगे दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला जो खेले जाने वाला है Zimbabwe वर्सेस पाकिस्तान के बीच में। तो दोस्तों मुकाबला 3 दिसंबर को खेले जाने वाला है, 5 बजे मुकाबला स्टार्ट होगा क्वीन स्पोर्ट्स क्लब Zimbabwe की पिच पर है। तो दोस्तों Zimbabwe का होम ग्राउंड है, तो Zimbabwe की तरफ से आज के मैच में कौन सा खिलाड़ी सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएगा, पाकिस्तान की तरफ से ओपनिंग बैट्समैन में दोस्तों कौन सा खिलाड़ी सबसे ज्यादा स्कोर करने वाला है, और बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो कितने बॉलर दोस्तों हमें Zimbabwe की तरफ से ट्राई करके चलने हैं। पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में दोस्तों 10 ड्रीम प्लेयर मैंने आपको पहले ही टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दिए थे, और अभी तक जिसने टेलीग्राम चैनल अगर ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर आपको रिजल्ट भी देखने को मिल जाएगा। कॉम्बिनेशन दोस्तों काफी अच्छा गया था, कैप्टन वाइस कैप्टन भी लगभग मैंने आपको वीडियो के अंदर बता दिए थे और उसमें कैप्टन भी मैंने आपको फिक्स ट्राई करके दे दिया था। ओनली वाइस कैप्टन चेंज करना था और ओनली एक ही खिलाड़ी दोस्तों Zimbabwe की तरफ से ट्रंप कार्ड खिलाड़ी वो देखने को मिला था, उसके कारण हमारी ग्रैंड लीग मिस हुई, वरना दोस्तों सभी यूजर ग्रैंड लीग में नंबर एक की पोजीशन पे देखने को मिलते। और सेकंड टी ट्वेंटी मुकाबला भी कुछ इसी प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। इस मैच में जानेंगे दोस्तों कौन सा खिलाड़ी Zimbabwe पाकिस्तान दोनों टीमों की तरफ से सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएगा, जिसको हम यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टनसी में ट्राई करके चल सकते हैं। सिकंदर रजा आज के मैच में परफॉर्मेंस करेगा या फिर दोस्तों सलमान आज के मैच में कुछ बढ़िया परफॉर्मेंस करने वाला है, क्योंकि पिछले मुकाबले में ओनली एक ही विकेट के साथ उस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस किया था। और पिच की कंडीशन के हिसाब से बात करें तो इस ग्राउंड पे दोस्तों स्पिन प्लस पेस दोनों को लगभग इक्वल हेल्प मिलने वाली है, तो दोनों के कॉम्बिनेशन के हिसाब से ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन बनाएंगे। तो वीडियो को दोस्तों एंड तक देखते चलना, और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना, नीचे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। बात करेंगे सबसे पहले पिच के बारे में। पहला टी ट्वेंटी मुकाबला दोस्तों इसी ग्राउंड पे हुआ है, क्वीन स्पोर्ट्स क्लब Zimbabwe की जो पिच है वो कैसी है। उसके बाद यहां से जीएल प्लस एसएल दोनों टीमों के कॉम्बिनेशन बनाएंगे तो पिच दोस्तों आपको लगभग बैलेंस्ड पिच देखने को मिलेगी, और यहां पर फास्ट बॉलर प्लस में स्पिन बॉलर दोनों को दोस्तों इक्वल हेल्प मिलती हुई नजर आ सकती है, क्योंकि पहले टी ट्वेंटी मैच में भी दोस्तों स्पिन बॉलर ने भी परफॉर्मेंस किया था, इसके साथ साथ पेस बॉलर ने भी यहां पर विकेटें निकाली थी। तो इस ग्राउंड पे दोस्तों टोटल 11 टी ट्वेंटी मुकाबले अभी तक खेले गए हैं। जो टीम पहले बैटिंग करती है उस टीम ने 6 मुकाबले जीते हैं, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 5 मुकाबले दोस्तों यहां पर विन किए हैं। एवरेज स्कोर पिच का 150 से 160 के करीब देखने को मिल सकता है। हाईएस्ट स्कोर दोस्तों पिच का 190 रन है और सबसे कम स्कोर पिचानवे रन, पिचानवे रन पे टीम यहां पर ऑल आउट देखने को मिली थी।
उसके साथ स्कोरिंग पैटर्न 150 से नीचे चार बार स्कोर, 150 170 के बीच में छह बार स्कोर है और 190 से ऊपर इस ग्राउंड पे एक ही बार स्कोर देखने को मिला है, जो कि दोस्तों पिच का आपको हाईएस्ट स्कोर देखने को मिल जाएगा। बैटिंग ऑर्डर भी दोस्तों आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएगा। तो चलिए दोस्तों रिसेंट वाले मैचों के अकॉर्डिंग बात कर लेते हैं। रिसेंट 2024 में पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के बीच में पहला टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया था। पाकिस्तान की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए एक रन का टारगेट किया। जिम्बाब्वे की टीम दोस्तों 108 रन पे ऑल आउट यहां पर देखने को मिली थी। इस मैच में पांच विकेट स्पिन बॉलर को मिली थी और पेस बॉलर ने दोस्तों यहां पर सात विकेटों के साथ परफॉर्मेंस किया। उसके बाद जिम्बाब्वे नीदरलैंड 2022 में मुकाबला खेला गया। इस मैच में नौ विकेट स्पिन बॉलर को मिली थी, नौ विकेट दोस्तों यहां पर पेस बॉलर ने निकाली। उसके बाद युगांडा और हांगकांग के बीच में मुकाबला खेला गया 2022 में, छह विकेट दोस्तों स्पिन बॉलर को मिली थी, आठ विकेट यहां पर पेस बॉलर ने निकाली। उसके बाद जिम्बाब्वे और यहां पर पीएनजी के बीच में मुकाबला खेला गया, छह विकेट यहां पर पेस बॉलर को मिली और छह विकेट दोस्तों यहां पर स्पिन बॉलर को मिली है। रिसेंट का जो पहला टी ट्वेंटी मुकाबला है इसमें भी दोस्तों स्पिन और पेस दोनों ने परफॉर्मेंस किया। 2022 में जो यहां पर तीन मुकाबले खेले गए थे इनमें भी दोस्तों स्पिनर्स प्लस पेसर्स दोनों ने परफॉर्मेंस किया है। फर्स्ट इनिंग में दोस्तों यहां पर पेस बॉलर को 12 विकेट मिली है टोटल रिसेंट के चार मैचों में। सेकंड इनिंग में 18 विकेट, टोटल 30 विकेटों के साथ यहां पर पेस बॉलर ने परफॉर्मेंस किया है। इसके साथ साथ स्पिन बॉलर ने दोस्तों 13 विकेट फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में भी 13 विकेट है, टोटल 26 विकेटों के साथ यहां पर स्पिन बॉलर ने भी परफॉर्मेंस किया है। यानी कि जो हमारा जीएल टीम का कॉम्बिनेशन होगा उसमें दोस्तों स्पिन बॉलर को भी सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो, उसके साथ साथ पेस बॉलर भी दोस्तों आपको गेम में देखने को मिल जाएंगे, वो भी काफी अच्छे ऑप्शन होंगे यूनिक ग्रैंड लीग टीम में दोस्तों सीवीसी ट्राई करने के लिए। उसके साथ विकेट टेकर बॉलर्स की बात कर लेते हैं तो लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर को दोस्तों फर्स्ट इनिंग में छह विकेट मिली है, सेकंड इनिंग में भी यहां पर छह विकेट मिली है। लेफ्ट आर्म स्पिनर्स ने दोस्तों फर्स्ट इनिंग में आठ विकेटों के साथ परफॉर्मेंस किया है, तेरह विकेट दोस्तों सेकंड इनिंग में मिली है। राइट आर्म फास्ट बॉलर को दोस्तों यहां पर तेरह विकेट फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में पंद्रह विकेट और राइट आर्म स्पिनर्स को फर्स्ट इनिंग में अट्ठारह विकेट, सेकंड इनिंग में दोस्तों यहां पर ओनली नौ विकेट है, क्योंकि सेकंड इनिंग में लेफ्ट आर्म स्पिनर्स को हेल्प मिलती है, राइट आर्म स्पिनर्स को थोड़ी सी कम हेल्प मिलती है। तो ग्रैंड लीग टीम का जो हमारा कॉम्बिनेशन होगा उसमें जो टीम बाद में बॉलिंग करवाती है उसके लेफ्ट आर्म स्पिनर्स आप ट्राई करके चलना, राइट आर्म फास्ट बॉलर दोस्तों दोनों इनिंग में आपको परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएंगे, लेकिन जो टीम पहले बॉलिंग करवाएगी उसमें राइट आर्म स्पिनर्स को आप ट्राई करके चल सकते हो। ये दोस्तों इंपॉर्टेंट टिप्स है ग्रैंड लीग विन करने के लिए।
उसके साथ हेड टू हेड की बात कर लेते हैं तो हेड टू हेड के लास्ट के जो 19 मुकाबले दोनों टीमों के बीच खेले गए हैं उसमें दोस्तों Zimbabwe की टीम ने ओनली दो ही मुकाबले अभी तक विन किए हैं। 17 हेड टू हेड मुकाबले पाकिस्तान की टीम विन करके आ रही है। रिसेंट में पहला टी ट्वेंटी मुकाबला भी यहां से पाकिस्तान की टीम विन करके आ रही है। सेकंड मुकाबला है, अगर पाकिस्तान की टीम फिर से विन करती है तो सीरीज भी अपने नाम करके जाएगी, लेकिन Zimbabwe की टीम आज के मुकाबले में कमबैक करती हुई आपको नजर आ सकती है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं यहां से Zimbabwe की फाइनल प्लेइंग 11 के बारे में। इस टीम से कौन सा खिलाड़ी आज के मैच में सबसे ज्यादा परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएगा। रयान बर्ल दोस्तों ये खिलाड़ी आपकी टीम का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है। कलाई उसके साथ दोस्तों आपको यहां पर तसिंगा देखने को मिल जाएगा, फिर Wellington, Richard Ngarava, Blessing Muzarabani, Trevor, उसके साथ मायर, सिकंदर रजा, फिर दोस्तों यहां पर मारुमानी और यहां पर बेनेट। ये आपको फाइनल प्लेइंग 11 देखने को मिल जाएगी Zimbabwe की टीम की तरफ से। बाकी दोस्तों इनके स्टार्टिंग और डेथ वाले स्पेशलिस्ट बॉलर की बात करें कि इनको यहां पर हेल्प मिलती है अगर ये दोस्तों पाकिस्तान की टीम पहले बॉलिंग करवाती है तो इन खिलाड़ियों को दोस्तों विकेट मिलने के चांसेस हैं। जैसे स्टार्टिंग के ओवर दोस्तों रिचर्ड नगरवा करवाएगा नंबर एक, नंबर तीन का, ब्लेसिंग मुजरबानी नंबर दो, नंबर पांच का, ट्रेवर दोस्तों नंबर चार और नंबर छह का ओवर करवाने वाला है। डेथ में दोस्तों रियान बर्ल दोस्तों सोलह ओवर करवाएगा, सिकंदर रजा सत्रहवां, रिचर्ड नगरवा अठारहवां और बीसवां, ब्लेसिंग मुजरबानी उन्नीसवां ओवर लेके आएगा। ये टोटल आपको तीन खिलाड़ी देखने को मिलेंगे जो कि स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाएंगे। नीचे के आपको चार बॉलर देखने को मिलेंगे जो कि दोस्तों डेथ में बॉलिंग करवाने वाले हैं। इसके साथ इनके फाइनली प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से बात कर लेते हैं। ओपनिंग बैट्समैन बेनेट जिसका सिलेक्शन 24% आपको देखने को मिलेगा। रिसेंट वाले मैच में फ्लॉप है, 13 run zero wicket, 50 run zero run, 31 run, उसके बाद इक्यानवे रन, हेड टू हेड में फ्लॉप, ग्राउंड पे फ्लॉप, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में ओनली 26 का एवरेज स्कोर है। अगर दोस्तों यहां पर मैंने Marumani wicket keeper option try किया होता तो यहां से ग्रैंड लीग टीम में मेरी और भी अच्छी रैंक देखने को मिलती, क्योंकि इस खिलाड़ी का भी पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में बहुत ही कम सिलेक्शन था। अभी इस खिलाड़ी का आपको अट्ठावन परसेंट सिलेक्शन देखने को मिल जाएगा। यहां पर परफॉर्मेंस किया, फिर फ्लॉप है, फिर चौवालीस, बासठ, फिर यहां से चौदह रन, फिर तैंतीस रन, यानी कि रिसेंट की हर इनिंग में दोस्तों 10 प्लस का स्कोर इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को मिला है। हेड टू हेड में 20 का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे 33 रन, 20 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। तो विकेट कीपर ऑप्शन यहां से दोस्तों आप मारुमानी को ट्राई करके चल सकते हो और वैसे एक, एक सेफ खिलाड़ी है, ये आपको विकेट कीपिंग के भी दोस्तों पॉइंट निकालते हुए नजर आएगा। तो अभी के लिए ओपनिंग बैट्समैन में मैं मारुमानी को पिक करने वाला हूं। उसके बाद मायर्स की बात कर लेते हैं जिसका सिलेक्शन 11% है, रिसेंट की तीनों इनिंग फ्लॉप है, हेड टू हेड वेन्यू पे भी फ्लॉप है, 26 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। तो अभी के लिए दोस्तों ड्रॉप ही करके चलेंगे। इसके जगह सबसे बढ़िया ऑप्शन आपकी टीम में सिकंदर रजा देखने को मिलेगा, कैप्टन प्लस वॉइस कैप्टनसी में सिलेक्शन निन्यानवे परसेंट है। रिसेंट में उनतालीस रन एक विकेट, सत्ताईस रन तीन विकेट, उसके बाद 133 रन, फिर दोस्तों यहां से तीन रन पांच विकेट, फिर यहां से दो विकेटों के साथ परफॉर्मेंस किया। सत्रह विकेट इसके पास है। हेड टू हेड में प्लस में पांच विकेट, ग्राउंड पे 36 का एवरेज स्कोर प्लस में 12 विकेट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 26 का एवरेज स्कोर प्लस में दोस्तों सतहत्तर विकेटों के साथ इस खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में परफॉर्मेंस किया है। तो काफी बढ़िया चॉइस है। Grand league team plus small league team में एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन आप सिकंदर रजा के साथ ट्राई करके चल सकते हो। इसके साथ साथ रियान बर्ल, ये भी दोस्तों आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट करते हुए नजर आएगा। सिलेक्शन इकहत्तर परसेंट है और रिसेंट के कंटिन्यू मैचों में दोस्तों बढ़िया परफॉर्मेंस, तीन मैचों में एक एक विकेट, एक मैच में इकसठ रन और एक मैच में ओनली तेईस रन के साथ इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस है। तेरह का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का हेड टू हेड में प्लस में तीन विकेट, इक्कीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का वेन्यू पे है प्लस में छह विकेट, सत्ताईस का एवरेज स्कोर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में प्लस में इक्यावन विकेटों के साथ इस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस किया है। उसके बाद यहां से क्लाइव, जिसका सिलेक्शन जीरो पॉइंट पांच परसेंट रिसेंट में फ्लोप है, सत्रह रन, तिरपन रन, पैंतीस रन, एक रन, उसके बाद दोस्तों यहां से सात रन के साथ performance, head to head venue पे फ्लोप है, चौबीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। रेयान बर्ल दोस्तों यूनिक ग्रैंड लीग टीम में यूनिक कैप्टन भी आपको देखने को मिल सकता है। उसके बाद तासिंगा, जिसका सिलेक्शन 0.1% और यहां से टी ट्वेंटी फॉर्मेट में बैटिंग एवरेज है, प्लस में आठ विकेट भी निकाल रखी है, लेकिन रिसेंट की चार इनिंग में इस खिलाड़ी की तरफ से बॉलिंग देखने को नहीं मिली है, तो अभी के लिए ड्रॉप करके चल सकते हो। हेड टू हेड और वेन्यू पे इस खिलाड़ी ने कुछ भी परफॉर्मेंस नहीं किया, ओनली नौ रन के साथ परफॉर्मेंस है। उसके बाद वेलिंगटन, जिसका सिलेक्शन 48%, रिसेंट में एक विकेट, हेड टू हेड में तीन विकेट, ग्राउंड पे छह विकेट, बयालीस विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। तो यहां से दोस्तों अगर पहले बॉलिंग करवाती है जिम्बाब्वे की टीम तो ट्राई करके चल सकते हो, लेकिन मैं तो इसकी जगह रिचर्ड नगरवा को पिक करके चलूंगा। कंटिन्यू इस खिलाड़ी की तरफ से परफॉर्मेंस है, एक ही मैच में फ्लोप है, सिलेक्शन भी आपको छप्पन परसेंट देखने को मिल जाएगा। रिसेंट के कंटिन्यू मैचों में एक एक विकेट, उसके बाद तीन विकेट, चार विकेट, फिर यहां से एक विकेट, हेड टू हेड में चार विकेट, ग्राउंड पे चार विकेट, तिहत्तर विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। सेफ खिलाड़ी है, एक विकेट जरूर आपको निकालते हुए नजर आएगा। अगर पहले बैटिंग करती है जिम्बाब्वे की टीम तो ये खिलाड़ी दोस्तों आपको बैटिंग से भी बीस तेईस रन बनाते हुए नजर आ सकता है। फिर यहां से ब्लीसिंग मुजरबानी, जिसका सिलेक्शन 33% है, रिसेंट में फ्लोप है, फिर एक विकेट, फिर फ्लोप है, फिर कंटिन्यू एक और तीन विकेट के साथ performance, सात विकेट हेड टू हेड में, पांच विकेट ग्राउंड पे, इकहत्तर विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में।
उसके साथ फाइनल खिलाड़ी यहां से ट्रेवर, जिसका सिलेक्शन 0.3% रिसेंट में फ्लॉप है, बाकी continue performance. Head to head venue पे दोस्तों फ्लॉप टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 11 मुकाबले और 11 विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का भी परफॉर्मेंस है। तो ये दोस्तों आपको फाइनली Zimbabwe के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें यहां से सेकंड टीम के बारे में, पाकिस्तान की फाइनल प्लेइंग 11 प्लस में इनके प्लेयर परफॉर्मेंस, इस टीम से कौन सा खिलाड़ी हम ट्राई करके चलें, तो ओपनिंग बैट्समैन आपको यूसुफ देखने को मिल जाएगा, आयुब, फिर उसके बाद उस्मान खान जो कि पिछले मैच में काफी बढ़िया परफॉर्मेंस करते हुए नजर आया था, उसके साथ सलमान ताहिर, इरफान खान, फिर दोस्तों अब्बास अफरीदी, उसके साथ सुफियान, फिर दोस्तों हारिस रऊफ है, फिर आपको अबरार अहमद देखने को मिल जाएगा फाइनली प्लेइंग 11 में। बाकी दोस्तों बात करेंगे इनके फाइनली प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से और स्टार्टिंग और डेथ में कौन सा खिलाड़ी बॉलिंग करवाएगा। तो स्टार्टिंग के ओवर दोस्तों अबरार अहमद की तरफ से देखने को मिलेंगे, नंबर एक, नंबर तीन, नंबर पांच का। खान दोस्तों नंबर दो और नंबर चार का ओवर करवाएगा। हारिस रऊफ दोस्तों नंबर छह का ओवर करवाने वाला है। डेथ में अबरार अहमद सोलहवां ओवर, अब्बास अफरीदी सत्रहवां और उन्नीसवां ओवर, हारिस रऊफ दोस्तों अठारहवां और बीसवां ओवर करवाने वाला है। बॉलिंग सेक्शन में तीनों बॉलर काफी बढ़िया चॉइस है कैप्टन वॉइस कैप्टनसी के लिए। बाकी दोस्तों बात करेंगे इनके फाइनली प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से। यूसुफ जिसका सिलेक्शन 25% है, रिसेंट में 16 रन, अड़सठ रन, 21 रन, 25 रन और यहां से फ्लॉप है। चार मुकाबले टी ट्वेंटी फॉर्मेट में बासठ रन, बाईस का average score. Head to head venue पे भी दोस्तों 16 रन इस खिलाड़ी ने बनाए थे, तो बढ़िया चॉइस है, लेके चल सकते हो grand league plus small league team के कॉम्बिनेशन में। उसके बाद आयुब जो कि आपकी टीम का यूनिक कैप्टन वॉइस कैप्टन बन सकता है, चौरासी परसेंट सिलेक्शन है। सीवीसी में भी दोस्तों आपको हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा। रिसेंट में 24 रन, हेड टू हेड में 22 का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे 24 रन, 16 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। इस खिलाड़ी की तरफ से दोस्तों आपको एक लंबी इनिंग देखने को मिलेगी। यहां से तीनों टी ट्वेंटी मैच में एक मुकाबले में तो 24 रन है, शायद सेकंड मैच में कुछ लंबी इनिंग दोस्तों इस खिलाड़ी की तरफ से आपको देखने को मिल सकती है और ये खिलाड़ी आपको यूनिक कैप्टनसी में भी देखने को मिल जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों उस्मान खान, ये दोनों खिलाड़ी दोस्तों एक मैच में आपको लंबी इनिंग करते हुए नजर आएंगे, तो इन दोनों खिलाड़ियों के ऊपर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। सीवीसी के ऊपर ट्राई तो करके चलना है। विकेट कीपर ऑप्शन है, सिलेक्शन चौरानवे परसेंट है, रिसेंट में उनतालीस रन, फिर फ्लॉप है, बावन रन, फिर फ्लॉप है, हेड टू हेड और वेन्यू पे उनतालीस रन, चौबीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। तो इन दोनों खिलाड़ियों को यूनिक ग्रैंड लीग टीम में सीवीसी में जरूर ट्राई करके चलना है। उसके बाद सलमान जिसका सिलेक्शन छियासठ परसेंट है, रिसेंट में ओनली तेरह रन, फिर फ्लॉप है, हेड टू हेड और वेन्यू पे तेरह रन, पांच का एवरेज स्कोर ओनली इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। ओडीआई फॉर्मेट में बॉलिंग करवाई थी, लेकिन टी ट्वेंटी मैच में दोस्तों बॉलिंग इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को नहीं मिली।
उसके बाद ताहिर जिसका सिलेक्शन 60 परसेंट ओडीआई में दोस्तों यहां पर रिसेंट में उनतीस रन बनाए, लेकिन अभी रिसेंट में टी ट्वेंटी मुकाबले में भी उनतालीस रन नाबाद, हेड टू हेड और वेन्यू पे उनतालीस रन, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 21 का एवरेज स्कोर। उसके बाद इरफान खान रिसेंट में 27 रन नाबाद, 34 का average score, head to head में 27, ग्राउंड पे 27, 48 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। पिछले मैच में दोनों खिलाड़ी दोस्तों ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिले थे। उसके बाद यहां से खान जिसका सिलेक्शन 16 परसेंट है, रिसेंट में कंटिन्यू एक एक विकेट, हेड टू हेड और वेन्यू पे भी दोस्तों एक एक विकेट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पांच रन प्लस में दोस्तों एक विकेट के साथ इस खिलाड़ी का भी परफॉर्मेंस है। उसके बाद अब्बास अफरीदी जिसका सिलेक्शन बावन परसेंट, रिसेंट वाले मैच में फ्लॉप है, बाकी continue performance, head to head venue पे फ्लॉप है, 22 विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। टोटल दोस्तों 14 मुकाबले इस खिलाड़ी ने अभी तक खेले हुए हैं। उसके बाद यहां से अबरार अहमद जो कि रिसेंट वाले मैच में तीन विकेटों के साथ परफॉर्मेंस किया है, सीवीसी में बढ़िया चॉइस है, सिलेक्शन पिचहत्तर परसेंट और रिसेंट में तीन विकेट, हेड टू हेड और वेन्यू पे टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पांच विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस है। फिर दोस्तों सुफियान जिसका सिलेक्शन 18 परसेंट, फिर से इस खिलाड़ी का सिलेक्शन बहुत ही लो है, रिसेंट में तीन विकेट इसके पास, हेड टू हेड और वेन्यू पे तीन तीन विकेट, नौ विकेट निकाल चुका है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। अभी तक पांच ही मुकाबले दोस्तों इस खिलाड़ी ने खेले हुए हैं। उसके साथ हाई सिलेक्शन पे आपको हारिस रऊफ देखने को मिलेगा कैप्टन प्लस वाइस कैप्टनसी के लिए, सिलेक्शन 88 परसेंट, रिसेंट में दो विकेट, हेड टू हेड में तेरह विकेट, ग्राउंड पे दो विकेट, 110 विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। तो ये दोस्तों फाइनली आपको पाकिस्तान के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं मेरी आज की फाइनल फैंटेसी टीम के बारे में। बाकी दोस्तों वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। टेलीग्राम चैनल को अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। बात करेंगे फाइनल फैंटेसी टीम के बारे में। उस्मान खान, ताहिर, आयुब और उसके साथ यूसुफ, कैप्टनसी में दोस्तों सिकंदर रजा, वीसी में हारिस रऊफ, यहां से Sufiyan, Abrar Ahmed, Abbas Afridi, Blessing Muzarabani, Richard Ngarava. Second team में भी दोस्तों आपको कैप्टनसी अबरार अहमद देखने को मिल जाएगा, वीसी में हारिस रऊफ, यहां से दोस्तों आपको खान, सिकंदर रजा, ताहिर, आयुब और यहां से उस्मान खान, ये दोनों खिलाड़ी आपकी टीम के यूनिक कैप्टन वाइस कैप्टन बन सकते हैं। सिकंदर रजा का आपको high selection captain vice captaincy में देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों ये चार खिलाड़ी आपकी टीम के यहां से कैप्टन वाइस कैप्टनसी चॉइस में काफी बढ़िया चॉइस है। तो पांच से छह खिलाड़ी हैं सीवीसी ऑप्शन के लिए, ज्यादा ऑप्शन दोस्तों यहां से आपको कैप्टनसी में अगर उस्मान खान को ट्राई किया है, तो वीसी में आप हारिस रऊफ को सेफ वॉइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो, या फिर दोस्तों अब्बास अफरीदी को या फिर अबरार अहमद को आप ट्राई करके चल सकते हो। सुफियान दोस्तों यूनिक कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में देखने को मिलेगा, आज के मुकाबले में भी इस खिलाड़ी का लो सिलेक्शन है। तो ये आज की दो फाइनल फैंटेसी टीमें रहेंगी। बाकी अपडेट टेलीग्राम चैनल पे, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से ज्वाइन कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।